नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 2nd year में दोस्तों पाश्चात्य राजनीतिक विचार वाली सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम शुरुआत करेंगे थॉमस हॉब्स पर। तो दोस्तों थॉमस हॉब्स के इस राजनीतिक पूरे विचारों पर हम पूरे विस्तार से डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहले दोस्तों हम शुरुआत करेंगे जैसा कि, अ, हॉब्स साहब ने शुरुआत की थी अपने पूरे दर्शन की मानव के व्यवहार से, है ना, मानव के व्यवहारवादी जो स्वरूप था उससे उन्होंने अपने सिद्धांत की शुरुआत की थी। और हमारा, अ, थॉमस हॉब्स का जो सेशन है ये भी इनके सामाजिक समझौता संबंधी विचारों से ही प्रारंभ होने जा रहा है। तो थॉमस हॉब्स पर दोस्तों दो सेशन होने वाले हैं। एक सेशन में मतलब आज के सेशन में हम बात करेंगे सामाजिक संबंध समझौता संबंधी विचार, इसमें जानेंगे कि इनके द्वारा दिया गया समाज के समझौते का क्या सिद्धांत था। और इसके अलावा दोस्तों हम नेक्स्ट, इसके नेक्स्ट में lecture नंबर 14 में जो सेशन होगा हमारा, उसमें हम चर्चा करेंगे थॉम्स के, थॉमस हॉब्स के जो है व्यक्तिवादी विचारों पर। तो इस प्रकार से दो सेशन इनके अंतर्गत तो होंगे दोस्तों, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की, शुरुआत करते हैं। अच्छा, सेशन में आगे बढ़े उससे पहले एक बात मैं आपको और स्पष्ट रूप से बता दूं, जो स्टूडेंट पहली बार सेशन को देख रहे हैं, जो पहली बार हमें ज्वाइन कर रहे हैं, <clears throat> सबसे प्रथम कि हम सभी, अ, जितने भी सब्जेक्ट हम यहाँ पर पढ़ाते हैं यूट्यूब ओपन प्लेटफॉर्म पर, सभी सब्जेक्टों को दोस्तों आपकी ऑफलाइन क्लासेस की तरह ही टॉपिक वाइज टॉपिक हम कवर, कवर करवाते हैं। किसी भी टॉपिक को स्किप नहीं किया जाता है। संपूर्ण क्लासेस हमारी LODHAJI CLASSES, अ, के इस प्लेटफॉर्म पर पूरी तरह से निःशुल्क चलती है। इसके अलावा दोस्तों, अ, जैसे कि हम अभी ये प्राचीन, अ, पाश्चात्य राजनीतिक विचार वाले सीरीज को हम करा रहे हैं अभी आपको कवर, तो ये हम BA 2nd year की, अ, जो सिलेबस है उसको फॉलो करते हुए उसको कंटिन्यू करवा रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके सिलेबस में इस वाले पार्ट को अगर फ़र्स्ट ईयर में भी दिया गया हो या फिर आप अगर थर्ड ईयर में इस पार्ट को कवर कर रहे हैं तो भी आप निश्चित रूप से इसे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बीबीए कर रहे हैं, बीए एलएलबी कर रहे हैं, एलएलबी में भी अगर आपको कहीं ये पार्ट नजर आता है आपके सिलेबस में, या फिर बीकॉम, इस प्रकार से अगर आप किसी अन्य, अ, सब्जेक्ट को भी फॉलो करते हैं और उसके, आ, उसके बावजूद भी आपके सिलेबस में अगर आपको ये वाला पार्ट है, है ना, आधुनिक राजनीतिक विचार या कहें पाश्चात्य राजनीतिक विचारक वाला, तो दोस्तों आप निश्चित रूप से आप इसे फॉलो कर सकते हैं। जितना महत्वपूर्ण ये बीए, अ, के स्टूडेंट्स के लिए है उतना ही महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए भी होगा, क्योंकि हम जो है दोस्तों लगभग कंप्लीट टॉपिक को लेकर चलते हैं, इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं होता है, संपूर्ण पर बात करते हैं हम यहाँ पर, है ना। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और आज का जो ये हमारा सेशन है इसमें हमें क्या-क्या देखना है, किन-किन तथ्यों पर हमारी चर्चा होगी। सबसे पहले हम बात करेंगे थॉमस हॉब्स के परिचय पर, ठीक है ना। तो इसके अंतर्गत हम थॉमस हॉब्स के सामान्य परिचय पर चर्चा करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि किन परिस्थितियों में उनका जन्म हुआ, कहां पर जन्म हुआ, किन परिस्थितियों में उन्होंने अपना चिंतन दिया है या अपना दर्शन दिया है, ठीक है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे हमारे महत्वपूर्ण टॉपिक की, जो कि जिसमें कि हमें आज के टॉपिक जिस पर आधारित है सामाजिक समझौता, ठीक है ना। तो सामाजिक समझौता हॉब्स के अनुसार क्या था, इस पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट होगा हॉब्स के विचारों की आलोचना और लास्ट में हम निष्कर्ष के तहत ही जो है सेशन को कंप्लीट कर लेंगे। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, शुरुआत करते हैं अपने सेशन की थॉमस हॉब्स। थॉमस हॉब्स के सामान्य परिचय की दोस्तों अगर हम बात करें तो देखिए उसकी जो कुछ शुरुआती तथ्य थे उनको एक बार समझ लीजिए तो आपका ये अध्ययन और इजी हो जाएगा। दोस्तों थॉमस हॉब्स जो है इंग्लैंड के निवासी थे, या कहे कि इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ, इंग्लैंड में जन्म हुआ। और इंग्लैंड में जब इनका जन्म हुआ था उस समय इंग्लैंड में विद्रोह चल रहे थे, या फिर ऐसा समझिए कि उस समय जो है दोस्तों स्पेन स्पेन के जनवादियों ने इंग्लैंड पर जो है आक्रमण किया था, इनके जन्म के समय या जन्म से कुछ समय पहले, ठीक है ना। तो इस प्रकार के आक्रमण के कारण पूरे इंग्लैंड में आतंक का माहौल फैला हुआ था। और जब इनका जन्म हुआ या कहें कि जब इनका बचपन, जब बचपना था, तो उस समय भी यहाँ पर इंग्लैंड में जो है निरंतर रूप से इस प्रकार के संघर्ष चलते रहे। आगे चल के आगे चल के संसद संसद और कहाँ की इंग्लैंड की इंग्लैंड की संसद और इंग्लैंड के राजा, इन दोनों के बीच में भी संघर्ष चल रहा था। तो इस प्रकार का माहौल बना हुआ था पूरे इंग्लैंड में कि जनता का जो नकारात्मक रूप था, मतलब कि जनता का जो आक्रामक रूप था, है ना, वही रूप सामने आ रहा था। तो इस प्रकार से उन्होंने जो अपना विचार दिया, जो अपना दर्शन दिया है मानव के या कहें कि उस समय की परिस्थितियों को दृष्टि में रखते हुए, इंग्लैंड की जो उस समय की परिस्थितियां थी उन परिस्थितियों को दृष्टि में रखते हुए ही उन्होंने अपना पूरा विचार प्रस्तुत किया था, ठीक है ना। चलिए तो दोस्तों थोड़ा सा हम इसमें डेटा कम लेकर आए आप लोगों के लिए। नोट्स देखिए, आज के सेशन से थोड़ा सा हमने परिवर्तन किया है, वो चेंजेस क्या किया है वो मैं आपको बता दूं। पहले क्या करते थे हम कि ये स्लाइड ही आपको प्रोवाइड कर दिया करते थे पीपीटी के रूप, पीडीएफ के रूप में, ठीक है ना। लेकिन आज के सेशन में हमने थोड़ा सा परिवर्तन ये किया कि हम यहाँ पर आपको शॉर्ट पॉइंट के माध्यम से समझाएंगे, पूरी एज ए स्टोरी कहानी के रूप में समझाएंगे, और इसका नोट्स जो होगा वो पूरे विस्तार से नोट्स अलग होंगे, ठीक है ना, जो आपको पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड किए जाएंगे। क्लियर है? तो डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ डाल दी जाएगी नोट्स, इसको डाउनलोड करें, डाउनलोड करके आप इसको आसानी से आप उसका अध्ययन कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की दोस्तों।
तो थॉमस हॉब्स की दोस्तों हम बात कर रहे हैं। थॉमस हॉब्स, एक मिनट पेन ले लेते हैं। थॉमस हॉब्स जो है इनका जन्म इंग्लैंड के इंग्लैंड के दक्षिणी तट पर तट पर दक्षिणी तट पर मेम्सबरी नगर में हुआ था। मेम्सबरी नगर में, बस इसका नाम जो आप लोग को मेन फैक्ट याद रखना है उस पर ज्यादा फोकस कीजिए आप लोग, ठीक है ना। तो हॉब्स का जन्म 5 अप्रैल 1588 में इंग्लैंड के दक्षिणी तट तट पे स्थित मेम्सबरी नगर मेम्सबरी नगर पर में इनका जन्म हुआ था। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने इन्होंने बहुत ही कम उम्र में, बहुत ही कम उम्र में मतलब कि 15 साल की उम्र में इन्होंने जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया था अपनी स्नातक स्नातक की डिग्री के लिए। और इस प्रकार से 1608 ईस्वी में इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से स्नातक कंप्लीट कर लिया, स्नातक कंप्लीट कर लिया, ठीक है ना। और इनके पिता की अगर दोस्तों हम बात करें, इनके पिता की अगर बात करें तो इनके पिता एक चर्च के पादरी हुआ करते थे, चर्च के चर्च के पादरी हुआ करते थे। पिता इनके चर्च के पादरी हुआ करते थे। अब ये पादरी थे और आ, ये काफी प्रभावशील पादरी हुआ करते थे, लेकिन एक चर्च के ही चर्च के ही एक विवाद के कारण, चर्च में एक विवाद हुआ था उनके दरवाजे को लेकर के, कुछ दरवाजे पर कुछ अंकित था, उस कारण से कुछ वहां पर कुछ विवाद हुआ उसी चर्च में। तो उस विवाद को लेकर के ये अचानक से गायब हो गए, है ना। तो इनके गायब होने के बाद में, मतलब हॉब्स के पिता के गायब होने के बाद इनका पूरा पालन पोषण जो हुआ इनके चाचा ने किया, मतलब कि इनके पिता के छोटे भाई ने किया था। क्लियर है? तो इसके बाद में इसके बाद में दोस्तों पूरा जीवन इनका पूरा जीवन इनका इसी प्रकार से बीता, इसी प्रकार से बीता। और संघर्ष भरी परिस्थितियों में इनका पूरा जीवन बीता। लेकिन इसके बाद भी इनकी विलक्षण बुद्धि के कारण, विलक्षण बुद्धि के कारण इनमें कई सारी योग्यताएं प्रारंभ से ही थी, है ना। और आगे चल के आगे चल के जैसे ही इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से स्नातक की डिग्री ली, उसके बाद में उसके बाद में दोस्तों इन्होंने कई प्रकार के कार्य अपने प्रारंभ कर दिए। इनमें अनुवाद करने की, एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में कई सारी लैंग्वेज को ये जानते थे, है ना। तो उसमें अब उनका अनुवाद करना, लेखक का कार्य करना, है ना, और बिजनेस एडवाइजर होना, मतलब व्यवसाय प्रतिनिधि होना, राजनीतिक सलाहकार होना, राजनीतिक सलाहकार, ये सारी क्वालिटी उनके अंदर हुआ करती थी, ठीक है ना। तो इसी के साथ में उन्होंने कई प्रकार के दोस्तों इस प्रकार के कई एक लंबे समय तक लंबे समय तक उन्होंने इस प्रकार के कार्य किए, अनुवादक के, लेखक के, व्यवसाय के। तो इन सब कार्यों के साथ ही साथ में इन्होंने जो अपनी पुस्तक लिखी, जो अपनी पुस्तक लिखी दोस्तों, वो पुस्तक भी इनकी काफी प्रचलित रही है। उनके समय में इनकी पुस्तकें काफी प्रचलित रही है। पहली पुस्तक थी इनकी Leviathan, Leviathan पुस्तक थी। नेक्स्ट पुस्तक इनकी दी कॉर्पोर, नेक्स्ट है De Cive और एलिमेंट ऑफ लॉ। दोस्तों Leviathan जो पुस्तक है ये सबसे ज्यादा प्रचलित पुस्तक रही है इनकी, इनके जीवन में। अब देखिए इनमें हालांकि इनके व्यक्तित्व का जो प्रकृति थी, प्रकृति तो इनकी कई प्रकार की थी, क्योंकि ये एक इतिहासकार भी थे, एक समाजवादी भी थे, एक राजनीतिज्ञ भी थे और साथ ही साथ में ये दोस्तों एक, एक पर्याप्त मतलब एक अनुभवी वैज्ञानिक भी थे। तो काफी योग्यताएं इनके अंदर थी, लेकिन समाज ने इन्हें एक राजनीतिक के रूप में ज्यादा पसंद किया या ज्यादा जो है ये प्रचलित हुए वो राजनीतिक दर्शन के कारण हुए। और इन्होंने अपने राजनीतिक दर्शन के आधार पर ही ये कहे कि जो इनकी पुस्तक है Leviathan जो सबसे ज्यादा प्रचलित रही है इनकी, इसी में इन्होंने एक राजतंत्र की बात कही है, राजतंत्र की चर्चा कही है और इसी Leviathan के अंदर ही दोस्तों सामाजिक समझौते का सिद्धांत दिया है जिस पर हम आज सेशन लेकर आए हैं। तो उसके अनुसार या कहें कि इस Leviathan पुस्तक में उल्लेखित उनके ही लेखों के अनुसार इनका जो दर्शन रहा है उसमें इन्होंने निरंकुश राजतंत्र का पूरी तरह से समर्थन किया है, निरंकुश राजतंत्र का समर्थन किया है। जनता के पास कोई अधिकार नहीं छोड़े, संपूर्ण अधिकार इन्होंने अपने शासक को दे दिए और साथ ही साथ में शासक के प्रति, जनता के प्रति शासक के कोई कर्तव्य नहीं होंगे, ये भी उन्होंने स्पष्ट कहा। इस प्रकार से हम ये मान सकते हैं कि Leviathan पुस्तक के माध्यम से उन्होंने राज्य को जो विचार दिए हैं, समाज को जो विचार दिए हैं, अपने राजनीतिक विचार, उसके अंतर्गत उन्होंने अपने शासक को पूर्ण निरंकुश ठहराया। अब हालांकि देखिए कि उस समय ये जो निरंकुश राजतंत्र की बात करते हैं, निरंकुश राजतंत्र की बात करते हैं दोस्तों, निरंकुश राजतंत्र, तो ये निरंकुश राजतंत्र का विचार इनके अंदर सर्वप्रथम क्यों था, या पर कहें कि पूर्णता क्यों था, या पूरी तरह से इन्होंने राज, निरंकुश राजतंत्र का समर्थन क्यों किया? तो समर्थन के पीछे कहानी ये है क्योंकि इनका जन्म से पहले से ही, या कहें कि जन्म की जन्म जब इनका जन्म हुआ तब से लेकर के इनकी युवावस्था तक इंग्लैंड में पूरी तरह सिर्फ संघर्ष ही चलते रहे, ठीक है ना। कभी किसी अन्य राष्ट्र ने उन पर हमला किया या उस हमले से भी जैसे तैसे उभरे, उभरने के बाद में आपको पता होगा कि वहां की संसद, कहां की दोस्तों, एक समय ऐसा था, इन हॉब्स से पहले का समय जो था वो ऐसा था कि वहां पर सिर्फ एक शासक का शासन चला करता था, ठीक है ना, एक शासक का शासन चला करता था। लेकिन बाद में उस शासक ने, मतलब कहें कि वहां के सम्राट ने अपनी एक परिषद बनाई थी। वो परिषद इसलिए बनाई थी ताकि वो उसको सलाह दे सके, अपनी एक पर्सनल परिषद थी। लेकिन धीरे धीरे उस परिषद ने अपने अधिकार इकट्ठे किए, मतलब कि धीरे धीरे वो प्रभावशील होती चली गई प्रशासन में, और प्रभावशील होते होते दोस्तों उसका प्रभाव इतना बढ़ गया कि वो अब सम्राट को ही चैलेंज करने लगी थी। और उस परिषद को आगे चल के नाम क्या दिया गया, संसद, ठीक है ना। तो काफी लंबे समय तक इंग्लैंड में संसद और सम्राट के बीच में संघर्ष चलता रहा।
अब इसकी भूमिका भी उन्होंने निभाई। याद रखिएगा, हॉब्स ने संसद और सम्राट के बीच में जो संघर्ष चल रहा था उस संघर्ष की मध्यस्थता भी इन्होंने की है। तो इस प्रकार से उन्होंने कुल मिलाकर के ये देखा, कुल मिलाकर ये देखा कि उनके पूरे चिंतन में, पूरे समय में कि इंग्लैंड की जो दुर्दशा है वो उसकी जनता के कारण है। क्यों? क्योंकि जनता जो है जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली परिस्थिति में थी, मतलब जिसके पास शक्ति है वही सर्वोच्च है। हर कोई उस समय इंग्लैंड में हर कोई शक्ति की आकांक्षा रखता था, शक्ति प्राप्त करना चाहता था, है ना। निस्वार्थ था, माफ कीजिएगा, स्वार्थवादी व्यक्ति हुआ करता था। निस्वार्थ की भावना तो समय थी नहीं। पूरे इंग्लैंड में प्रत्येक जनता में उनको ऐसा अनुभव हुआ कि प्रत्येक जनता सिर्फ स्वार्थी है, है ना, झगड़ालू है। तो इस प्रकार से उसका जो व्यक्तित्व था, जनता का, व्यक्ति का जो व्यक्तित्व था, वो वास्तविक रूप से एक किस प्रकार का था दोस्तों, तो वो व्यक्तित्व था उनका किस प्रकार का, न, पूरी तरह से नकारात्मक प्रकार का, ठीक है ना। इसी प्रकार से जो अगली पुस्तक थी इनकी दी कोरफोर, ये पुस्तक दोस्तों इनकी लिखी गई थी, लिखी गई थी प्रकृति, इसके अंतर्गत प्रकृति, प्रकृति की विवेचना इसमें की गई थी, प्रकृति की विवेचना की गई थी। और इस आधार को भी हम आगे इसी में पढ़ने वाले सामाजिक समझौता में भी इस प्रकृति के जो प्राकृतिक अवस्था थी व्यक्ति की, उस प्राकृतिक अवस्था में, प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य कैसा था, इस पर भी इन्होंने चर्चा की है, इसको भी अपना आधार बनाया, है ना, इसको भी अपना आधार बनाया इन्होंने अपने सिद्धांत का। इसके बाद में De Cive, the Cive जो पुस्तक है, इस De Cive पुस्तक में दोस्तों इन्होंने शासन की या कहें कि सरकार की, सरकार की संप्रभुता की बात की है, सरकार की संप्रभुता की बात की है, संप्रभुता की बात की है। और इसके माध्यम से उन्होंने यह कहने का प्रयास किया है कि शासन या कहें कि सरकार जो होगी वो पूरी तरह संप्रभु होगी, इसका कोई दायित्व नहीं होगा जनता के प्रति, है ना। और इस सरकार के प्रत्येक आज्ञा का पालन करना जनता का क्या होगा, कर्तव्य होगा, जनता को करना ही चाहिए। क्लियर है। इसके अलावा जो अगली पुस्तक थी इनकी एलिमेंट ऑफ लॉ, तो दोस्तों इस एलिमेंट ऑफ लॉ में इन्होंने पूरा विधि के शासन की बात की है, विधि के शासन की बात की है, विधि अर्थात की कंप्लीटली कानून की बात की है। इस का, इस पुस्तक में उन्होंने पूरे कानून की बात की है, ठीक है ना। उन्होंने बताया कि एक अच्छे शास, शासन के संचालन के लिए एक राज्य या राजा के पास किस प्रकार की कानून व्यवस्था होनी चाहिए। क्लियर है। अब दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है। क्या होता है कि इन्होंने अपनी युवावस्था में, युवावस्था में ये काफी प्रचलित हो चुके थे, क्योंकि ये एक प्रकार से नास्तिक थे, है ना। लेकिन उस समय जब हॉब्स अपने विचार दे रहे थे, उस समय का समय पूरा विश्व ही, विश्व ही पूरा एक धार्मिक चादर ओढ़े हुए था, है ना, धार्मिक चोला पहने हुआ था। तो इस कारण से, इस कारण से इनका काफी विरोध भी हुआ, काफी आलोचनाएं हुई। और इस प्रकार से इन्होंने आगे चल करके इंग्लैंड से कुछ समय के लिए ये फ्रांस चले गए, ठीक है ना। अब फ्रांस में भी इन्होंने अपना चिंतन दिया। ये जो Leviathan जो पुस्तक है दोस्तों, इनकी प्रसिद्ध पुस्तक, ये इन्होंने फ्रांस में ही लिखी थी, ठीक है ना। पर वहां पर भी इनके जो नास्तिकतावादी विचार थे उसके कारण ये वहां पर भी ज्यादा टिक नहीं पाए और अंततः वापस से ये इंग्लैंड में आ गए। अब इंग्लैंड में भी ये काफी प्रचलित रहे। अब लेकिन इनके लिए एक अच्छा कार्य ये था कि जब ये वापस इंग्लैंड लौट के आए फ्रांस से, तो उस समय इंग्लैंड में इंग्लैंड का जो सम्राट सम्राट का पद, सम्राट जो है चेंज हो चुके थे, वहां चार्ल्स द्वितीय बैठ चुके थे सम्राट के पद पर, और ये वही चार्ल्स द्वितीय थे जो इनके शिष्य थे, थॉमस हॉब्स के शिष्य थे। तो इस प्रकार से जब दोस्तों ये फ्रांस से लौटकर आए और जब इंग्लैंड की सम्राट की कुर्सी पर जब सम्राट चार्ल्स द्वितीय बैठे तो इनके संरक्षण में ही इनका बाकी का पूरा जीवन इनके संरक्षण में ही व्यतीत हुआ और उसी के बाद में इन्होंने विभिन्न प्रकार की पुस्तकों की रचना भी की, कई प्रकार के अन्य कार्य किए। एक मतलब एक राजनीतिक चिंतक की तरह एक आरामदायक जीवन की मान लीजिए कहे कि शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करते हुए इन्होंने, क्योंकि इससे पहले इन्होंने काफी उपद्रवी थे, ऐसे ऐसे विचार दिए कि इनके विचारों से हर कोई एक सामान्य जनता पूरी तरह भड़क भड़क उठती थी, है ना। जो राजतंत्र शासक शासक शासन की के समर्थन थे, राजतंत्र शासन के समर्थन थे वो भी और समाजवादी भी, दोनों ही इनकी आलोचना भयानक रूप से करते थे, है ना। मतलब ये मान लीजिए इंग्लैंड में ऐसी परिस्थिति आ चुकी थी कि इंग्लैंड की जनता सामूहिक रूप से ये मांग कर रही थी सम्राट से कि इनको जिंदा जला दिया जाए, ऐसी परिस्थिति इनकी बन चुकी थी इंग्लैंड के अंदर, ठीक है ना। तो इसी कारण से, लेकिन अब चूंकि ये सम्राट के गुरु थे, इस कारण से सम्राट ने इनको संरक्षण दिया और अंततः जो है इनका बाकी का जीवन जो है आराम पूर्वक इस शांति व्यवस्था के साथ में इनका व्यतीत हुआ। तो इस प्रकार से दोस्तों इनका ये परिचय रहा जीवन का। और अंततः इनका जो इनकी जो मृत्यु हुई वो सोलह सौ उनासी में इनकी मृत्यु होती है। क्लियर है। काफी लंबा जीवन रहा है इनके और काफी विचार भी आ, काफी अच्छे रहे। एक तरह से देखा जाए तो देखिए विचारक चाहे कोई भी हो, विचारक चाहे कोई भी हो, परिस्थिति के अनुसार ही वो अपने विचार प्रकट करते हैं। मतलब ये कि को चाहे कोई भी विद्वान हो, विशेष परिस्थितियों से वो प्रभावित होते हैं, है ना। जैसा उनका नजरिया होगा, जिससे वो प्रभावित होंगे, उसी प्रकार के वो विचार प्रस्तुत करेंगे। चलिए अब आगे हम बात करते हैं सामाजिक समझौता। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा यही है, सामाजिक समझौते संबंधी विचार। तो अब ये सामाजिक समझौता था क्या, जरा थोड़ा सा इसको समझिए पहले तो। जो दोस्तों इस सामाजिक समझौते की जो हम बात कर रहे हैं, जिस पर हम इन्होंने अपना पूरा सिद्धांत दिया है, तो उसको एक बार व्यवहारिक रूप से पहले समझिए। ये जो समझौता दिख रहा है ना, अब बेसिकली तो क्या होता है, हमेशा समझौता दो पार्टियों के बीच में होता है। समझौता जो एग्रीमेंट होता है, समझौता होता है, वो कितने पक्षों में होता है? दो या दो से अधिक पक्षों में। ये बताइए, क्या कभी आपने ऐसा समझौता सुना है जो एक अकेले व्यक्ति ने समझौता कर लिया हो, एक अकेले पक्ष ने एक अकेले पक्ष ने समझौता किया हो? कभी नहीं होता। लेकिन हॉब्स के, थॉमस हॉब्स के इस सिद्धांत में एक ही पक्ष के बीच में यह समझौता हुआ है, है ना। और वो पक्ष देखिए, अब बेसिकली तो जो यहां समझौता होना चाहिए था वो होना चाहिए था यहां पर शासन या राजा, है ना, शासक।
एक पक्ष में शासक होना चाहिए था और एक में होना चाहिए था जनता, ठीक है ना। इस प्रकार का समझौता होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। थॉमस हॉब्स ने इस पक्ष को पूरा हटा दिया समझौते से और इन्होंने सिर्फ जनता के अंदर ही समझौता करवा दिया और कहा कि समझौते के द्वारा ही एक राज्य का निर्माण होगा, और कैसे होगा ये पूरे अध्ययन में हम समझने वाले हैं। तो ये जो समझौता था ये जनता के अंदर ही इन्होंने समझौते की बात कही है। क्यों? क्योंकि हर एक जितनी भी दुर्दशा थी इंग्लैंड की, उस पूरी दुर्दशा के पीछे जो उत्तरदायित्व माना जा, माना गया था या उत्तरदायी मानी गई थी वो जनता, मतलब थॉमस हॉब्स जो थे वो पूरी तरह से इंग्लैंड की दुर्दशा के, के पीछे जो उत्तरदायी मान रहे थे वो जनता को ही मान रहे थे, है ना। क्योंकि जनता का जो स्वभाव होता है वो स्वार्थी, झगड़ालू और हमेशा शक्ति प्राप्त करने का होता है, हमेशा शक्ति प्राप्त करने का होता है। तो इसलिए कहा कि जनता खुद एक समझौता करे आपस में मिलके और उस समझौते के द्वारा ही राज्य का निर्माण हो। वो कैसा समझौता होगा, किन किन बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए समझौता होगा, और उन्हीं बिंदुओं पर हम यहाँ पर अब आगे बात करने वाले हैं। चलिए एक एक करके दोस्तों उनको भी हम समझ लेते हैं, एक एक करके उनको भी समझ लेते हैं। सबसे पहले मानव व्यवहार एवं स्वभाव पर। अब यहाँ की स्थिति ये है कि सबसे पहली बात तो दोस्तों ये मानी जाती है सिद्धांत के अंदर कि थॉमस हॉब्स ने अपने जितने भी राजनीतिक विचार प्रस्तुत किए हैं, जितने भी विचार दिए हैं, वो सारे विचार या उनके सारे सिद्धांतों की जो शुरुआत होती है मानव के व्यवहार से होती है। कहां से? मानव के व्यवहार से या मानव के स्वभाव से होती है। मतलब ये कि इनका सिद्धांत जो है मानव के स्वभाव पर आधारित है। इन्होंने जितनी भी कमियां देखी है ना, थॉमस हॉब्स ने जितनी भी कमियां देखी है वो सारी कमियां मानव के अंदर देखी है। कोई कमी सम्राट में नहीं होती है, किसी प्रकार की कोई कमी किसी अन्य में ना होकर के संपूर्ण कमियां, संपूर्ण दोष जो है वो मानव में होते हैं। मानव को ही टारगेट किया इन्होंने, मानव को आधार बनाया और उस आधार के माध्यम से ही इन्होंने अपना पूरा सिद्धांत दिया है। क्लियर है? तो इनके अनुसार, थॉमस हॉब्स के अनुसार मानव जो है, मानव का जो स्वभाव होता है वो झगड़ालू होता है, स्वार्थी होता है, अहंकारी होता है और इसी कारण से वो हमेशा शक्ति प्राप्त करना चाहता है, हमेशा उसकी आकांक्षा होती है अधिक से अधिक शक्ति प्राप्त करे। और इस शक्ति प्राप्त करने के कारण ही दोस्तों, शक्ति प्राप्त करने के कारण ही ये हमेशा हमेशा एक दूसरे के प्रति झगड़ालू प्रकृति के होते हैं, एक दूसरे के प्रति लड़ते रहते हैं, एक दूसरे के अधिकारों को छीनना, है ना, एक दूसरे के अधिकारों को छीनना, या मतलब ये समझिए इसकी परिस्थिति कुछ इस प्रकार की थी, इस वाली परिस्थिति ये कुछ इस प्रकार की थी कि <clears throat> यहां पर ये स्थिति इस प्रकार की बन चुकी थी यहां पर कि कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति का जीवन और उसकी संपत्ति किसी भी प्रकार से सुरक्षित नहीं थी, किसी भी प्रकार से सुरक्षित नहीं थी। क्यों? क्योंकि यहां पर अभी तक कोई शासन व्यवस्था नहीं है, कोई इन पर एक छत्र राज्य कर सके या इस जनता को एक व्यवस्थित मार्ग पे चला सके, इसके लिए कोई एक कोई एक शासक नहीं था, कोई एक शासन नहीं था। इसीलिए इन्होंने व्यक्ति की इन जो दोष थे, व्यक्ति के जो दोष थे, झगड़ालू, स्वार्थी, अहंकारी, इन दोषों को दूर करने के लिए उन्होंने एक निरंकुश राजतंत्र की स्थापना पर जोर दिया था, है ना। तो इसलिए हम यहां यह कह सकते हैं कि मानव का जो व्यवहार है, मानव का जो व्यवहार है उस पर ही इनका पूरा सिद्धांत टिका हुआ है। मानव के व्यवहार को परिवर्तित करके उसमें आपस में समझौता करवा करके और एक ऐसे राज्य की स्थापना करना जो इन मानवों को एक सही दिशा में चला सके, जिससे उस राज्य का विकास, राज्य की स्थापना होने के बाद उस राज्य का निरंतर रूप से विकास हो सके। क्लियर है? तो इसी के साथ में हम एक बात यहां पर और भी कह सकते हैं कि मानव, थॉमस होब्स के अनुसार ही, थॉमस होब्स के अनुसार ही कि मानव की जो प्रकृति होती है, मानव की, मानव की जो प्रकृति होती है वो किस प्रकार की होती है दोस्तों? मानव की प्रकृति मतलब ये कि उसमें हमेशा कुछ गुण समाहित होते हैं। वो गुण कौन कौन से होते हैं? जैसे कि निजी स्वार्थ होगा, है ना, निजी स्वार्थ होगा, निजी स्वार्थ, निजी स्वार्थ होगा, निजी स्वार्थ होगा। इसके अलावा, इसके अलावा उसकी इच्छाएं, उसकी इच्छाएं होंगी। इच्छाओं के अलावा सुरक्षा की भावना होगी, सुरक्षा की भावना। इसके अलावा एक डर होगा, शक्ति प्राप्त करने की आकांक्षा रखता है। तो क्यों रखता है? क्योंकि हमेशा युद्ध में व्यस्त रहना चाहता है। इसके अलावा दोस्तों हमेशा संघर्ष, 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 हमेशा संघर्ष में जीवन व्यतीत करना, ठीक है ना, हमेशा संघर्ष में जीवन व्यतीत करना। तो इस प्रकार की एक मनुष्य की, इस प्रकार की मानव की जो है एक प्रकृति होती है। तो इन सभी प्रकृतियों को ध्यान में रखते हुए ही थॉमस होब्स ने अपने विचारों के अंतर्गत इस प्रकार के विचार प्रकट किए थे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट था दोस्तों इसके अंतर्गत प्राकृतिक अवस्था, प्राकृतिक अवस्था, ठीक है। अब प्राकृतिक अवस्था के अंतर्गत इसकी कहानी कुछ इस प्रकार की है प्राकृतिक अवस्था की, कि थॉमस होब्स का मानना यह है कि जब तक समाज को हैंडल करने के लिए, समाज को संचालित करने के लिए राज्य नहीं होगा या राजा नहीं होगा, तब तक उस राज्य की जो जनता है वो जनता किसी भी प्रकार से सुरक्षित नहीं रह सकती।
वो जनता किसी भी प्रकार से सुरक्षित नहीं रह सकती। अब क्यों नहीं रह सकती, इस बात को भी इन्होंने स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास किया है। उन्होंने कहा है कि ये जो जनता है ये प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से जो हमने अभी अभी इनकी प्रकृति की बात की है, है ना, कि इनके अंदर एक डर भी होता है, स्वार्थ भी होता है, है ना, और हमेशा शक्ति प्राप्त करने की आकांक्षा होती है। तो जब शक्ति, देखिए शक्ति मतलब सिर्फ सिर्फ शक्ति मत, शक्ति का यहां पर ये आ, शक्ति का इशारा इस ओर है कि वो हर एक प्रकार से सक्षम होना चाहता है, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, सामाजिक स्तर के रूप में हो, है ना, या हथियारों के रूप में, किसी भी प्रकार से मान लीजिए वो शक्तिशाली होना चाहता है। तो जब प्रत्येक व्यक्ति शक्तिशाली होना चाहेगा तो क्या करेगा, वो दूसरे के अधिकारों को छीनेगा, है ना। तो दूसरे के अधिकारों को छीनेगा तो प्रत्येक व्यक्ति इसी ही अवसर की तलाश में रहेगा कि कब उसे किसी और के अधिकार छीनने का मौका मिले। तो इस प्रकार की प्रवृत्ति अगर जनता में रहती है तो वहां हमेशा, वहां पर हमेशा अव्यवस्था फैली रहेगी। तो उस अव्यवस्था के कारण उस जो वहां की जनता का जो पूरा माहौल होगा वो बिगड़ जाएगा, है ना। और ऐसी अवस्था में किसी भी व्यक्ति का जीवन सुरक्षित नहीं रह सकता और ना ही उसकी संपत्ति सुरक्षित रह सकती है। तो इनको सुरक्षित रखने के लिए ही, इनको सुरक्षित रखने के लिए ही यहाँ पर थॉमस हॉब्स ने राज्य की स्थापना पर जोर दिया था। और राज्य की स्थापना पर जोर देने के साथ ही साथ उन्होंने जिस प्रकार की विकृत स्वरूप को देखा था जनता के, उस विकृत स्वरूप के कारण ही इन्होंने निरंकुश राजतंत्र की स्थापना पर जोर दिया था। क्लियर है? तो प्राकृतिक जो प्रारंभिक अवस्था थी दोस्तों, वो सत्य ही सत्य, शक्ति ही सत्य के सिद्धांत पर आधारित थी। उनका मानना था कि उस समय की जो जनता है उसमें शक्ति ही सत्य, मतलब सब कुछ वो शक्ति को ही मानते थे। जो शक्तिशाली होगा, जो शक्तिशाली होगा सर्वथा उसकी ही जीत होगी, सर्वथा उसकी ही जीत होगी, है ना। तो इस कारण से, इस कारण से जो प्राकृतिक अवस्था थी दोस्तों, वो प्राकृतिक अवस्था, उस प्राकृतिक अवस्था में जनता को न्याय और अन्याय का कोई ज्ञान नहीं था। जनता को न्याय और अन्याय का कोई ज्ञान नहीं था। प्राकृतिक अवस्था में क्या न्याय है और क्या अन्याय है इसका भी कोई ज्ञान नहीं था। वो एक दूसरे से लड़ने में व्यस्त रहते थे, एक दूसरे की संपत्ति छीनने में विश्वास करते थे। इसके अलावा आत्मरक्षा का नियम प्रचलित था। आत्मरक्षा का नियम प्रचलित मतलब ये हुआ कि प्रत्येक व्यक्ति ये चाहता था, प्रत्येक व्यक्ति चाहता था कि वो सिर्फ अपनी सुरक्षा करे। लेकिन अब, अब आगे की परिस्थिति कुछ इस प्रकार की बननी चाहिए, या थॉमस हॉब्स के अनुसार, कि इस प्राकृतिक अवस्था से निकाल करके व्यक्ति को एक व्यवस्थित समाज का एक माहौल, है ना, उनको डेवलप करना चाहिए, उनको एक व्यवस्थित माहौल में रहना चाहिए, एक ऐसी समाज का निर्माण हो जो कि सत्यता के आधार पर चले, शक्ति ही सत्य के स्थान पर सत्य को अपनाया जाए।
है ना, और प्रत्येक व्यक्ति के अधिकार का ध्यान रखा जाए और प्रत्येक व्यक्ति अपने स्वार्थ और झगड़ालू प्रवृत्ति से बाहर निकल करके वो समाज के विकास पर फोकस करे। तो इन सब बातों को प्राप्त करने के लिए, इन सब उपलब्धियों को प्राप्त करने के लिए ही थॉमस हॉब्स ने यहां पर एक निरंकुश राजतंत्र की स्थापना पर जोर दिया है। क्लियर है। नेक्स्ट था इसमें समझौते का कारण। समझौते का कारण क्या था? अब यहां पर देखिए एक बात यहां पर स्पष्ट रूप से ये आती है कि थॉमस हॉब्स ने थॉमस हॉब्स ने ऐसे समझौते का, ऐसा समझौता क्यों हो, है ना, समझौता क्यों होना चाहिए। देखिए बिना थॉमस हॉब्स के अनुसार कि समझौते के बिना किसी राज्य का निर्माण नहीं हो सकता। थॉमस हॉब्स के बिना, हालांकि इससे पहले हमने जो राजनीतिक विचारक पढ़े हैं उनमें हमने कई बार समझा है कि जनता जो राज्य का निर्माण हुआ है वो स्वभाव एक जो है ये एक ऐसा मान सकते हैं कि एक क्रम अनुसार इसका निर्माण हुआ है। जनता ने सामूहिक रूप से रहना सीखा, एक दूसरे ने आपस में सहयोग किया, तो सहयोग और सद्भावना के आधार पर राज्य का निर्माण हुआ है। लेकिन यहां पर इनके विचारों के अनुसार जो राज्य का निर्माण हुआ है वो सहयोग और सद्भावना के आधार पर नहीं, बल्कि एक समझौते के आधार पर हुआ है। अगर समझौता भी हुआ तो किस किस का हुआ है, तो यहाँ समझौता दोस्तों जनता के बीच में हुआ है। समझौता किसके बीच में हुआ है? जनता के बीच में हुआ है, है ना। तो जनता के बीच में यहाँ समझौता हुआ है और उस समझौते के आधार पर ही यहाँ राज्य का निर्माण हुआ है। और समझौते के आधार पर ही, समझौते के आधार पर ही ये तय किया गया कि संपत्ति और जीवन की रक्षा परम आवश्यक है। समाज के विकास के लिए जीवन और संपत्ति की रक्षा परम आवश्यक है और इसकी रक्षा, इसकी रक्षा एक राजनीतिक समाज ही कर सकती है। कौन? एक राजनीतिक समाज। अब राजनीतिक समाज क्या हो जाएगी? जिस समाज में पर्याप्त व्यवस्था हो सुरक्षा की, पर्याप्त व्यवस्था हो अधिकारों की, पर्याप्त व्यवस्था हो बाहरी युद्धों से उसकी रक्षा करने की, है ना। तो जब एक राजनीतिक समाज होगा, जिस समाज में एक राज्य होगा, जिस समाज का एक राजा होगा, ऐसी समाज का, ऐसी समाज की रक्षा जो है अपने आप ही उस शासक के द्वारा की जाएगी और ऐसी समाज में ही जीवन और संपत्ति की रक्षा संभव हो सकती है। क्लियर है? तो दोस्तों इस प्रकार से ये सिद्धांत पूरा आपको यहां तक का क्लियर हो चुका होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। समझौते के स्वरूप नेक्स्ट होगा इसका समझौते का स्वरूप, कि इसका समझौता, जिस समझौते की हम बात कर रहे हैं सामाजिक समझौते की, उसका स्वरूप क्या होगा। तो दोस्तों उसका स्वरूप कुछ इस प्रकार का है, कुछ इस प्रकार का है। अब चूंकि ये बात तो आप पहले से क्लियर हो चुकी है आप लोगों को कि ये जो समझौता था ये सिर्फ जनता के बीच में ही था, है ना। बेसिकली यहां पर एक शासक होना चाहिए था, एक शासक होना चाहिए था, लेकिन यहां शासक ना होकर के, यहां शासक ना होकर के ये पूरा समझौता जो हुआ है वो जनता के ही बीच में हुआ है। क्लियर?
अब वो जनता के बीच में किस प्रकार से समझौता हुआ है, जरा इस पर अब थोड़ा सा फोकस कीजिए, क्योंकि यहां पर देखना है आपको कि समझौता किस प्रकार का था, है ना। समझौते का स्वरूप का मतलब कि समझौता, उसका समझौते का प्रकार क्या था, ठीक है। तो थॉमस हॉब्स का मानना था कि प्राकृतिक, जो हमारी प्रारंभिक प्राकृतिक अवस्था थी, जो प्राकृतिक अवस्था थी, उस प्राकृतिक प्राकृतिक अवस्था का मतलब क्या हुआ दोस्तों, जिसमें व्यक्ति के पास में कोई राज्य नहीं था, कोई नियम नहीं थे जीने के, जहां जीवन और संपत्ति की किसी प्रकार की कोई रक्षा नहीं हुआ करती थी, व्यक्ति एक दूसरे से लड़ झगड़ करके, जो शक्तिशाली व्यक्ति था वो हमेशा दूसरे के अधिकारों को छीना करता था, किसी को भी मार दिया करता था, किसी की भी संपत्ति छीन लिया करता था। ऐसी थी प्राकृतिक अवस्था। उस प्राकृतिक अवस्था से निकलने के लिए, एक अच्छे राज्य की स्थापना करने के लिए थॉमस हॉब्स ने कहा कि आपस में जनता को एक समझौता करना चाहिए। और इसी समझौते का परिणाम था, ये समझौते का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार का था, जरा देखिए समझौते का फॉर्मेट कुछ इस प्रकार का था। उन्होंने स्पष्टता कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक व्यक्ति को आपस में ही, आपस में, समाज में आपस में यह समझौता करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को आपस में, क्या व्यक्ति को क्या बोलना चाहिए कि मैं अपने ऊपर शासन करने का अपना अधिकार इस व्यक्ति को इस शर्त पर सौंपने के लिए स्वीकृति देता हूं कि तुम भी अपने अधिकार उसको सौंप दोगे और इसी तरह उसके सब कार्यों को स्वीकृति दोगे। तो यह था फॉर्मेट किसका, समझौते का। इस प्रकार से समझौता होगा। क्लियर है? तो इस समझौते का ही परिणाम था दोस्तों, इस समझौते का ही परिणाम था कि व्यक्तियों ने राज्य को जन्म दिया, ठीक है ना। इन व्यक्तियों ने, सभी व्यक्तियों ने मिलकर के इस समझौते के माध्यम से एक राज्य को जन्म दिया, है ना। अब यहां राज्य का जन्म हो चुका है। अब याद रखिएगा, अब इस समझौते के आधार पर, इस समझौते के आधार पर व्यक्ति को, व्यक्ति को सारे अधिकार प्राप्त हो गए। व्यक्ति को, कौन से व्यक्ति को? जिस व्यक्ति को शासन करने का अधिकार था उस व्यक्ति की बात हो रही है यहां पर। उस व्यक्ति को सारे अधिकार मिल गए, लेकिन जनता के सारे अधिकार छिन गए, क्योंकि जनता के सारे अधिकार किसके पास चले गए? राजा के पास चले गए, ठीक है ना। तो राज्य के निर्माण के बाद जीवन की सुरक्षा निश्चित की गई, है ना, और राजा अब यहां पर संप्रभु हो चुका है, राजा पूरी तरह से संप्रभु हो चुका है। I hope clear हो गया यहां तक का, ठीक है ना। अब दोस्तों, अब इस समझौते के बाद में क्या हुआ, एक राज्य का निर्माण हो चुका है। अब राज्य का निर्माण होने के बाद में अब जो नया राज्य होगा वो राज्य कैसा होगा, जरा उस राज्य पर भी हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते जिससे हमारा ये वाला पॉइंट समय समझौते वाला कंप्लीट हो जाए।
नए राज्य का स्वरूप कुछ इस प्रकार का होगा। उस समझौते के माध्यम से किस प्रकार का राज्य बना, जरा देखिए। उस समझौते के माध्यम से ही व्यक्ति एक सर्वोच्च सत्ता के रूप में प्रतिष्ठित हो चुका था। ये सिर्फ कहने की या, याद रखिएगा, सिर्फ शब्द है ये, है ना। व्यक्ति एक सर्वोच्च सत्ता के रूप में प्रतिष्ठित हो चुका था, मतलब ये कि कहने को, दिखाने को तो जनता ही सर्वोच्च थी, है ना, जनता ही सर्वोच्च थी। क्यों? क्योंकि जनता ने मिलकर के एक राज्य का निर्माण किया था, ठीक है। तो इसी कहानी से कहें कि इसी समझौते से और यहीं से एक नए राज्य का श्री गणेश होता है। और यह समझौता दोस्तों सामाजिक समझौता था, राजनीतिक समझौता नहीं था। सामाजिक समझौता क्यों कहा गया इसको? क्योंकि यह समझौता एक समाज के अंदर हुआ था, ठीक है ना। शासक समझौते का एक पक्ष नहीं था, सिर्फ समझौते का वो परिणाम था। ये इस बात को भी आप लोग विशेष रूप से याद रखेंगे कि शासक जो था यहां उस समझौते का कोई पक्ष, एक पक्ष नहीं था। जिससे मैंने बताया था आपको दो पक्ष होने चाहिए थे, एक शासक और एक जनता, है ना। लेकिन शासक उस समझौते का पक्ष नहीं था, बल्कि जो समझौता हुआ था उस समझौते के बाद जो परिणाम आया उस वो परिणाम था शासक यहां पर। I hope यहां तक का पूरा क्लियर हो चुका होगा। जितने डेटा की आपको आवश्यकता थी उतना डेटा मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर चुका हूं, ठीक है ना। अब सेशन थोड़ा फटाफट चलेगा। अब इसमें देखिए आलोचना है। आलोचना की अगर दोस्तों हम बात करें आलोचना की, तो आलोचना में आलोचना में देखिए सबसे मेन बात तो इसके आलोचना से पहले भी अगर हम दोस्तों कुछ बातें करें तो इनका जो नया राज्य बना था, थॉमस हॉब्स के अनुसार जो राज्य का निर्माण हुआ था, जो राज्य का निर्माण हुआ था, ये राज्य पूरी तरह से निरंकुश राज्य था, निरंकुश राज्य था, निरंकुश राज्य, निरंकुश राजतंत्र था। इस निरंकुश राजतंत्र के अंतर्गत जनता के पास में, जनता के पास अब कोई अधिकार नहीं थे, जनता के पास कोई अधिकार नहीं थे। इसके अलावा, इसके अलावा शासक जो होगा या सरकार जो होगी, शासक जो होगा उसके पास संपूर्ण अधिकार थे, संपूर्ण अधिकार थे। वो संपूर्ण अधिकार होने के साथ ही साथ में ये शासक जो है जनता के प्रति किसी भी प्रकार से उत्तरदायी नहीं था, किसी भी प्रकार से उत्तरदायी नहीं था। मतलब जनता के लिए शासक के कोई कर्तव्य नहीं था, शासक का कोई कर्तव्य नहीं था जनता के लिए कि जनता के लिए वो किसी प्रकार का कोई कार्य भी करे। और साथ ही साथ में, साथ ही साथ में इसी समझौते के माध्यम से यह भी स्पष्ट कर दिया गया कि जनता को, जनता को यहां पर विद्रोह, शासन के, शासन के खिलाफ, शासन के विपक्ष में विद्रोह करने का कोई अधिकार, कोई अधिकार नहीं है, है ना। जनता को विद्रोह करने का कोई अधिकार नहीं है। I hope यहां तक का पूरा क्लियर होगा, ठीक है ना। चलिए इसको साफ करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा फटाफट आलोचनाओं के ऊपर फोकस करते हुए दोस्तों इनकी आलोचनाओं की अगर हम बात करें तो आलोचना यहाँ पर राजतंत्र और चर्च को जो सपोर्ट करने वाले लोग थे, राजतंत्र को सपोर्ट करने वाले लोग और चर्च को सपोर्ट करने वाले जो लोग थे, उनके द्वारा इनकी भरकस आलोचना की गई, इनकी सिद्धांत की आलोचना की गई। पहली आलोचना के तहत अगर बोला जाए, जो पहला इन्होंने बताया मानव स्वभाव पर जो इनका सिद्धांत आधारित है, उसमें आलोचना की गई है कि मानव, इन्होंने थॉमस हॉब्स ने सिर्फ मानव के नकारात्मक पक्ष को ही देखा है, बल्कि ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, है ना। और इनके नकारात्मक पक्ष के आधार पर मनुष्य, थॉमस हॉब्स के अनुसार मनुष्य हमेशा स्वार्थी होता है, लोभी और झगड़ालू प्रवृत्ति का होता है। लेकिन ये, ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, ये सही नहीं है। मनुष्य, मनुष्य जो है एक अच्छा और बुराई, अच्छाई और बुराई दोनों का सम्मिश्रण होता है। जरूरी नहीं है कि जो थॉमस हॉब्स ने बोला कि सभी मनुष्य झगड़ालू है, सभी मनुष्य स्वार्थी है, सभी मनुष्य लोभी है, तो ये, ये सत्य नहीं है। मनुष्य में दोनों क्वालिटी होती है, जैसे कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार से मानव की भी दो प्रकार की प्रकृति पाई जाती है, अच्छाई और बुराई दोनों का मिश्रण पाया जाता है। उसमें बुराई स्वार्थ भाव, लोभी भाव और झगड़ालू प्रवृत्ति होने के साथ ही साथ में उसमें दया भी होती है, सहानुभूति भी होती है और प्रेम भी होता है, प्रेम के तत्व भी पाए जाते हैं। तो व्यक्ति स्वभाव से सामाजिक प्राणी होता है। व्यक्ति जो सामाजिक, व्यक्ति को सामाजिक प्राणी क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो समाज में रहना पसंद करता है, समाज से हटके वो रह नहीं सकता। तो समाज में रहना उसकी मजबूरी है। ये समझ लीजिए कि मजबूरी, मजबूरी की जगह मजबूरी समझ लीजिए उसकी आदत, क्योंकि जब व्यक्ति की आदत होगी तो वो मजबूरी बन जाएगी। तो व्यक्ति की आदत है और वो आदत मतलब वो अपनी इच्छा से रह रहा है, है ना। तो व्यक्ति समाज में अपनी इच्छा से रहता है, किसी लाभ के लिए नहीं रहता, स्वार्थ के लिए नहीं रहता, है ना। इसलिए कहा गया है कि व्यक्ति स्वभाव से सामाजिक प्राणी है, स्वार्थ से नहीं। क्लियर है? चलिए अगली आलोचना के तहत अगर देखें तो प्राकृतिक अवस्था, तो थॉमस हॉब्स ने जिस प्राकृतिक अवस्था की चर्चा की है कि जिस प्राकृतिक अवस्था से वो जनता को बाहर निकालना चाहता है, उस प्राकृतिक अवस्था का कोई इतिहास नहीं है और ऐसी कोई प्राकृतिक अवस्था कोई वास्तविक भी नहीं है कि ऐसी कोई वास्तविकता इसकी देखी गई हो, है ना। ये सिर्फ एक काल्पनिक धारणा है, किसकी? थॉमस हॉब्स की। इसलिए प्राकृतिक अवस्था को भी यहां पर आलोचकों ने नकारा, नकार दिया गया है। नेक्स्ट, सामाजिक समझौता। जिस प्रकार के समझौते से ये राज्य का निर्माण करना चाहते हैं, इस प्रकार का समझौता तार्किक ही नहीं है, अतार्किक है। समझौता हमेशा दो पक्षों में होता है, जबकि थॉमस हॉब्स का जो समझौता है वो सिर्फ एक पक्ष में ही समझौता हुआ है, जनता ही जनता में, है ना। तो जनता ने आपस में समझौता कर लिया, तो ऐसा कोई पक्ष होता ही नहीं है, इसलिए ये समझौता भी गलत है। नेक्स्ट है राज्य का, राज्य का निर्माण, राज्य का निर्माण जो है थॉमस हॉब्स के अनुसार भय के कारण हुआ है, डर के कारण हुआ है। किस डर के कारण हुआ है? किस डर के कारण दोस्तों? जीवन और, जीवन और संपत्ति।
जीवन और संपत्ति की रक्षा के डर के कारण, है ना, क्योंकि प्राकृतिक अवस्था में जीवन और संपत्ति दोनों को ही खतरा था, तो उस खतरे को खत्म करने के लिए ही राज्य का निर्माण आवश्यक था। तो इस प्रकार से राज्य का निर्माण डर से हुआ था, भय से हुआ था। लेकिन आलोचकों का कहना है कि राज्य का निर्माण किसी डर या भय से ना होकर के, ना होकर के, है ना, और इसका जो निर्माण हुआ है वो व्यक्तियों की सद्भावना के कारण हुआ है, सहयोग के कारण हुआ है, सामाजिक हित की भावना के कारण हुआ है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है निरंकुश और स्वेच्छाचारी शासन। तो यहां पर थॉमस हॉब्स ने जिस प्रकार की शासन व्यवस्था की व्यवस्था की है या जिस प्रकार की शासन व्यवस्था की चर्चा की है वो एक निरंकुश शासन व्यवस्था होगी जो जनता पर जनता पर अत्या मतलब अत्याचारी शासन की तरह कार्य प्रशासन करेगी। तो निरंकुश और स्वेच्छाचारी शासन, इसका भी आलोचकों ने जो है इसकी आलोचना की है और इसे आलोचकों ने अत्यंत भयंकर शासन व्यवस्था बताया है, अत्यंत भयंकर शासन व्यवस्था बताया है, क्योंकि शासन पर कोई नियंत्रण स्थापित नहीं किया गया। जो शासक है, जो जनता पर शासन करेगा, उस पर कोई नियंत्रण नहीं है। वो शासक जनता के जीवन के प्रत्येक पहलू पर, प्रत्येक पक्ष में हस्तक्षेप करने का अधिकार रखता है, लेकिन जनता के प्रति उसका कोई उत्तरदायित्व नहीं होता है। तो ऐसे राज्य में व्यक्ति की स्वतंत्रता और संपत्ति, मतलब यहां पर राज्य की स्थापना किस लिए की जा रही थी? निजता, स्वतंत्रता, व्यक्ति का जीवन और संपत्ति की रक्षा करने के लिए। तो यहां पर इस प्रकार के शासन व्यवस्था में व्यक्ति के जीवन या कहें कि स्वतंत्रता और व्यक्ति की संपत्ति, इन दोनों की रक्षा संभव नहीं है जहां निरंकुशता है, क्योंकि जो शासक होगा वो अत्याचारी ही होगा। क्लियर है? चलिए निष्कर्ष की दोस्तों बात करते हैं। लास्ट में निष्कर्ष पर चर्चा करें तो निष्कर्ष में प्रोफेसर सेबाइन साहब ने कुछ शब्दों में कुछ कहा है। उन्होंने कहा है कि वास्तव में हॉब्स पहला आधुनिक दार्शनिक था जिसने राजनीतिक सिद्धांत का आधुनिक विचारधारा के साथ पूरा सामंजस्य स्थापित करने का प्रयास किया है। उसने अपने राजनीतिक दर्शन का निर्माण करते समय प्रकृति के समस्त तथ्यों पर, जिनमें मानव व्यवहार के व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों पक्ष सम्मिलित थे, इन पर सभी पर विचार विचार किया है। अपने विचारों की स्पष्टता के कारण और शैली के बाकपन के कारण हॉब्स अंग्रेजी भाषी जनता का सबसे बड़ा राजनीतिक दार्शनिक बन चुका है। क्लियर है? चलिए इस प्रकार से दोस्तों हमारा आज का सेशन होता है कंप्लीट। वो जो इसके तुरंत बाद नेक्स्ट सेशन होगा वो होगा इनके व्यक्तिवादी विचारों पर, थॉमस हॉब्स के व्यक्तिवादी विचारों पर। मिलेंगे जल्दी ही नेक्स्ट सेशन में, पर डे क्लासेस इवनिंग में छह बजे, ठीक है ना।